नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी का मैं हूँ आपके साथ चेतन पाठाक और आप देख रहे हैं एनमेफ न्यूज इसराइल और इरान के बीच जिस तरीके से मिडल इस्ट में इस वक्त भारी संखर्श जारी है इस एरान के जो प्रोक्सीज हैं यानि कि हमास जो है हिजबुला जो है उन्होंने इसराइल से वर ली हुई है और इसराइल इन्हें निप्ताने में लगातार लगा हुआ है खास तोर पर जिस तरीके से पिछले साल अक्टूबर में हमास की तरफ से इसराइल पर हमला किया गया उसके बाद हमास को जड़ से खत्म कर देने की कसम जो है वो बेंजमिन नेतनियाहू जो इसराइल के प्रधान मंतरी हैं उन्होंने खाई थी और लगातार उस पर तबसे हमला हो रहा है अभी भी हमले हो रहे हैं और हमास को निस्ते नाबूत करने की बाद जो है वो की जा रही है अब हमास को एक तगड़ा जटका लगा है और यह जटका इरान के सुप्रीम लीडर सरोच लीडर आयातुल्ला खामेनई को भी लगा है दरसल मुस्लिम देश ने ही इरान को हिला कर रख दिया है हम बात कर रहे हैं कतर की जी हाँ एक बड़ा अपडेट सामने आया है जिस इरान लगातार कलाता आ रहा है और यह भी पिछले दिनों खामेनई ने कहा था कि सभी मुस्लिम देशों को एक साथ एक जुट होना चाहिए इसराइल के खिलाफ अब उनकी अपील जो है वो तो तभी धरी की धरी रह गई थी लेकिन अब उसका नामोनिशान ही मिटता कतर ने साफ साफ यह कह दिया है कि हमास एक आतंकी सम्हू है और उसकी मदद वो नहीं कर सकता है साथी आपको बताते हैं कि साओधी अरब समेत कई और देश हैं जिनोंने पहले ही अपने हाथ जो है वो पीछे घिच लिये थे इरान के साथ ना कोई बातचीत करने की बात की रही थी और नहीं हमास को कोई संट्रेक्षिण देने की बात जो है वो उनकी तरफ से की जा रही थी अरुब इकान ये दबाव जो है वो कतर पर बनाया है कि अगर आप मदद करते हैं तो यह आपके लिए भी अच्छा नहीं होगा आप कतर क्योंकि आजकल सभी देश सिर्फ अपनी समर्थी चाहते हैं और यह चाहते हैं कि हम आगे बड़े हम ग्रू करें किसे के दबाब में हम काम ना क करें और इस बात को कतर आप समझने लगा हैं और कतर ने अब कही न कहीं इराइन को य जटका दिया है हमास इसको ये जटका दिया है और उन्होंने कहा है कि हम आपकी मदद जो है वो नहीं कर सकते हैं अब यह कबर सामने आने के बाद इरान को जटका लगाई है लेकिन जो जंग इस वक्ष में चल रही है वो अब कहीं ना कहीं इसराइल के पक्ष में जाती हुई जरूर नजर आ रही है इसराइल जो है वो दिन वो दिन वो दिन वैसे ही हावी हो चुका है और इस हावी होने के बाद और जादा चीजे जो हैं वो इसराइल के पक्ष में जाती हुई नजर आ रही है मिस्र हो या फिर जिस तरीके से कतर हो इनके पीछे हटने के बाद इरान कमजूर हो रहा है हमास कमजूर हो रहा है हिजवुला कमजूर हो रहा है अब वो किस तरीके से लड़ पाएंगे क्योंकि एक तरफ खामिराई मुस्लिम देशों को एक जुट होने की बात कहते हैं और एक तरफ कतर और मिस्र जैसे जो देश हैं वो पीछे बैक फुट पर जाते हुए नज़र आते हैं वो यह कहते हैं कि हमें आपका साथ जो है वो न ज़र आ रहा है लेकिन आने वाले दिनों में क्या इसराईल जो हमले हैं वो और ज़्यादा तेज करेगा या फिर पूरी जंग अब इसराईल के पक्ष में चली जाएगी क्योंकि अमेरिका तो इसराईल के साथ है ही डोनाल ट्रम बहाँ आ चुके हैं वो इसराईल का खुल ने कमेंट सेक्षिन में आप जरूर बता हैं और देखते रहें एनमेफ न्यूज